नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। देहरादून में आईएमए में आज पासिंग आउट परेड चल रही है। हालांकि इस दौरान कैंडिडेट्स के परिजन शामिल नहीं हो सकेंगे। पासिंग आउट परेड में 425 जेंटलमैन कैंडिडेट शामिल होंगे। वहीं 341 कैडेट भारतीय थल सेना का हिस्सा बनेंगे। मित्र देशों के चौरासी कैडेट भी पासिंग आउट परेड में शामिल होंगे। यूपी के छाछठ, हरियाणा से अड़तीस कैंडिडेट्स शामिल होंगे। वहीं उत्तराखंड के सैंतीस, पंजाब के बत्तीस, बिहार के उनतीस कैंडिडेट्स शामिल होंगे। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो राष्ट्र में सेवा के साथ साथ समाज सेवा और पशु सेवा कार्य का भी जज्बा लिए हुए अपने मानवता और इंसानियत का बखूबी परिचय देते हैं। ऐसे ही चंपावत में रविंद्र कुमार पहलवान, जो वर्तमान में जिला पंचायत में जल पुलिस में सेवा देने के साथ ही इंसानियत और मानवीयता का परिचय देते हुए साल 2008 से अपने गौशाला के माध्यम से क्षेत्र के घायल, बीमार और दुर्घटनाग्रस्त गायों की देखभाल, सेवा और इलाज कर रहे हैं, जिनके क्षेत्र में काफी सराहना और प्रशंसा की जा रही है। रविंद्र कुमार पहलवान ने बताया है कि अपनी ड्यूटी के साथ ही साल 2008 से घायल, बीमार और दुर्घटनाग्रस्त गायों को अपनी गौशाला में लाकर पास में ही स्थिति पशु चिकित्सालय से इलाज करवाकर लगातार गौ सेवा का कार्य किया जा रहा है, जिसमें कुछ स्थानीय लोगों का भी सहयोग मिल रहा है। साथ ही उन्होंने बताया है कि टनकपुर क्षेत्र में गायों का बहुत बुरा हाल है, आए दिन दुर्घटनाएं होती रहती हैं। आज रविंद्र कुमार पहलवान के पास लगभग नब्बे ऐसी गायें हैं जिनकी वो देखभाल कर रहे हैं।
साथ में यहाँ जल पुलिस में तैनात हूँ चंपावत जिले में। तो 2008 में हमने एक गाय देखी पड़ी है मंदिर के सामने, शिवालय मंदिर के सामने। तो दो तीन दिन तक गाय एक्सीडेंटल गाय थी, पड़ी रही। तब से हम गाय को उठा कर लाए यहाँ से। तो उसके बाद फिर हमने गौ सेवा स्टार्ट कर दी। इस क्षेत्र में एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, हफ्ते में चार पांच गाय के एक्सीडेंट होते हैं यहाँ पे। और गाँव का यहाँ पे बहुत बुरा हाल है, इतना बुरा हाल क्या शायद पूरे देश में ना हो, इतना बुरा हाल यहाँ टनकपुर क्षेत्र में गौ, गौ माता का है। तो तब से हमने गौशाला स्टार्ट कर दी, तब से हम सेवा करनी हमने स्टार्ट कर दी। हमारे पास कहीं से कोई एक्सीडेंट होता किसी गाय का तो हमारे पास फ़ोन पहुँच जाता, हम जब गाड़ी लेकर जाते हैं यहाँ से, उसे उठा कर लाते हैं, उसका ट्रीटमेंट कराते हैं। हमारे गौशाला के सामने हॉस्पिटल भी है पशुओं का, डॉक्टर डी के।
तो बढ़ती महंगाई को लेकर कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रीतम सिंह के आह्वान पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने गदरपुर दिनेशपुर के स्थानीय पेट्रोल पंप पर मोदी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन दर्ज कराया। इस दौरान कांग्रेस प्रदेश महामंत्री ममता हालदार ने कहा कि भाजपा सरकार पूर्ण रूप से फेल साबित हुई। आज आम आदमी कोरोना के साथ साथ महंगाई से त्रस्त है, लेकिन सरकार इस ओर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है। वहीं आपको बताते चले, आज पेट्रोल डीजल गैस के साथ साथ खाद्य तेल दालों में बेतहाशा वृद्धि कर सरकार ने आम आदमी की कमर तोड़कर रख दी। आम आदमी को अपना जीवन ज्ञापन करना भी मुश्किल हो गया।